हलो फ्रेंट्स, विल्कम बैक टो आर चैनल आजकल जैसे कुरोना वायरस बहुत देगी से फैल रहा है इसलिए गोवर्मेंट ने पूरा लॉक्डाउन किया हुआ है तो उमीद करती हूँ आप सबी घर पर रह रहे होंगे पर हम में से, हमारी फैमिली में से किसी एक मेंबर को दो या तीन दिन में बाहर जाना ही होता है हमारे जरूरी एसेंशल लाने के लिए पर जब हमारे परिवार का कोई सद्द से बाहर जाता है तो वो सुरच्छित रहे जिसके लिए उसे जरूरत होती है हैंड सैनिटाइजर की पर आज के टाइम पे हमारे मारकेट से सारे हैंड सनिटाइजर जो है वो गायब हो चुके हैं फिर इस तरह से हम इस टाइम पर क्या कर सकते हैं जैसे कि कहा जाता है कि कोरोना वाइरस जो होता है वो जो अलकोहल वाले सनिटाइजर होते हैं उन्हीं से मरता है तो आज मैं सिर्फ दो ही चीजों से आपको hand sanitizer बनाना बताऊंगी ये कोई gardening वीडियो नहीं है पर मैं समझती हूँ कि आज के टाइम पर ये बहुत जरूरी है क्योंकि जो हमारे परिवार के सिद्ध से बाहर जा रहे हैं, market जा रहे हैं, समाल ला रहे हैं उन्हें हर 10-15 minutes में अपना hand sanitizer करना होता है और hand sanitizer market में नहीं है, इसके लिए हम क्या करें तो इसके लिए हम कर सकते हैं, हमें किन-किन चीजों की जुरत होती है वो में आपको बताती हूँ आपको चलिए अलविरा जल, कोई भी अलविरा जल आप ले सकते हैं यह अलविरा जल में क्या होता है कि आपकी जो इसकीन होती है वो सुपती नहीं है, ड्राइ नहीं होती है बार पर जब अपन साबूं से hand wash करते हैं तो हमारी जो hand की skin है वो ड्राइ हो जाती है जिसके लिए हमें जुरुत है इस अलविरा जल की आप किसी भी company का अलविरा जल ले लिए जो आपको अबलेबल है तो कि आप इस समय तो market जा नहीं सकते हैं कुछ भी समान खरीदने के लिए और हमारा जब भी कोई family member बाहर जाता है तो medical store जैसा की खुले हैं तो आप मंगभा सकते हैं वहां से ये rubbing alcohol जिसे spirit भी कहते हैं ये 50 rupees में मिल जाती है और ये rubbing alcohol है इसलिए ये coronavirus के जो भी किटाड़ू है उन्हें मारने में मारने के लिए बहाँ सही है तो हम इन दो ही जीजों से hand sanitizer बनाएंगे और ये hand sanitizer जो है ये hand sanitizer है ये बिल्कुल market के जैसा होगा मैं आपको दिखाऊंगी दोना hand sanitizer को मैं आज के यही यूज कर रही हूं और बहुत effective है और इस hand sanitizer को हम डिरेक्ट इस तरह की एक bottle में बनाएंगे ये ऐसी bottle नहीं है आपके पास तो परशान मत हो ये इसका भी solution है मेरे पास ये देखिए ऐसी जो भी oil की bottle हमारे गर में आती है ये बहुत अच्छी है आप इन में ये hand sanitizer भर कर रख सकते हैं और यूज कर सकते हैं यूज करने में बहुत आसान होती है करके आप खो लीजिए और यूज कर दीए इसको तो आपके पास ऐसा bottle है तो ठीक है नहीं है तो आप इनको यूज कर सकते हैं तो चलिए हम बनाते है अपना hand sanitizer तो इसके लिए आप एक empty और भ्यान की का आप जो भी bottle यूज कर रहे हैं उसे अच्छे से दोग कर सुखा कर देगा ताकि बॉर्टल के अंदर बाकी रहना हो और इसके बाद हम लेंगे अपना यह aloe vera gel तो आप अलवेरा जल को भर दीजेए करीब इतना वन फोर्थ आप इसको फिल के दीजे अलवेरा जल से और अब इसमें डालेंगे और एक और बात अलवेरा जल हम इसलिए भी बेस मिल जाएगा और इसके बाद इसमें जो है प्रिजर्वेटिव मिले हुए है तो हमारा एंड जनिटाइजर काफी समय तक अच्छा रहेगा खराब नहीं होगा यह देखिया आप इससरे से यह सील होता है आप इसको किसी चाकू की मदद से या फिर कैसे खोल दीजे और इस बॉटल को फिल कर दीजे इस रबिंग अलकोहल से यह देखिये मैं इतना ही फिल कर रहे हूं ताकि इसको शेक करने के लिए जगह मिले इसके बाद आप इसको बन कर दीजे और शेक कर लीजे यह देखिये बहुत जल्दी यह आपस में मिल जाते हैं हम चाहे तो इस पर रबिंग अलकोहल क्या होता है बहुत जल्दी हावा के संपल में आने से उड़ जाता है इसलिए हमें इस तरह इसको मिक्स करने की जड़त होती है यह देखिये यह देखिये इसके बाद हम अपने हाथों को इस तरह से रब करके अगर आपको लगता है कि इसी कंस्टेंशी थोड़ी सी लिकुड़ी है तो आप इसमें और एल विराजल एड़ कर सकते हैं देखिये अब इस सैनिटाइजर में हम मिक्स कर सकते हैं एसेंशिल वाइल खुश्बू के लिए या फिर बहुत सारा इस आइल है पर इस समय मार्क नहीं जाना है इसलिए हमें वह सब चीजे अबलेबल नहीं है तो सिर्फ हम यह दो ही चीजों से हैंड सानिटाइजर बनाएं विस्वास रखे यह 100% effective है और आपकी फैमिली को बचाने वाला है या उस इंसान को जो आपकी फैमिली से बाहा मार्केट में जा रहा है उमीद क इत्ती हो वीडियो आपको पसंद आई होगी थैंक यू फो वाचिंग सी यू नेक्स वीडियो बाबाई